Hello friends, welcome to my channel Sanvi ki pathshala. Friends, आज हम Epic Theatre के बारे में पढ़ेंगे, जिनसे एनटीए में हमेशा क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए देखते हैं कि Epic Theatre है क्या और इसमें कौन-कौन से राइटर आते हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के लास्ट में हम यह भी देखेंगे कि किस टाइप से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बने हैं इस टॉपिक से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने School of Poets की एक सीरीज स्टार्ट की, उस सीरीज का यह 15 लेक्चर है और इस सारे वीडियो पे मैंने playlist बना रखा है, तो आप चाहे तो वहाँ पे जाके इस चैनल के playlist सेक्शन पे जाके देख सकते हैं, क्योंकि आजकल एनटीए में मैक्सिमम 3 से 4 क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं, जो एक तरह से बोनस मार्क्स आपको दिला सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप दिसंबर 2023 का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो एक बार आप ज़रूर से इन सारे वीडियो को देख के जाएँ, क्योंकि आपको यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, इतना मैं श्योर बताती हूँ। तो चलिए अब देखते हैं हम लोग Epic Theatre है क्या। फ्रेंड्स, Epic Theatre एक थिएट्रिकल मूवमेंट था जो एराउज हुआ था ट्वेंटिथ सेंचुरी में, मिड ट्वेंटी सेंचुरी में। फ्रेंड्स, Epic Theatre को क्वाइन किया गया था इरविन पिस्केस्टर के द्वारा। फ्रेंड्स, ये इरविन पिस्केस्टर एक जर्मन थिएटर डायरेक्टर थे। इन्होंने जर्मनी में Epic Theatre को क्वाइन किया था, लेकिन फ्रेंड्स पॉपुलराइज्ड किया गया इस Epic Theatre को बर्टल ब्रेचट के द्वारा। फ्रेंड्स, बर्टल ब्रेचट ने एक वर्क लिखा है the good women of Szechuan, उसमें इन्होंने Epic Theatre का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया है। अब चलिए देखते हैं कि आखिर Epic Theatre है क्या। फ्रेंड्स, Epic Theatre का पहले नाम ड्रामेटिक थिएटर था, लेकिन जब इरविन पिस्कास्टर ने इस टर्म को क्वाइन किया, इस थिएटर को क्वाइन किया, तो इन्होंने नया नाम दिया Epic Theatre. अब चलिए देखते हैं Epic Theatre है क्या। फ्रेंड्स, Epic Theatre एक थिएट्रिकल मूवमेंट था जो फोकस्ड करता था on making political and social changes based on reason as oppose to emotion was born. यानी कि फ्रेंड्स, जो Epic Theatre होते थे वो केवल सोशल पॉलिटिकल पे बेस्ड होते थे। यानी कि फॉर एग्जांपल, अगर कोई ऑडियंस कोई प्ले देखने गया है तो वह उस प्ले में चल रहे आर्ग्यूमेंट को वह केवल सुनेगा, समझेगा, ना कि एज ए कैरेक्टर खुद को मानेगा कि मेरे साथ वह आर्ग्यूमेंट हो रहा है, जैसे कि, अ, एरिस्टोटलियन ने, अ, ड्रामा में हुआ करता था, जिसे हम कथारसिस भी बोलते हैं। Friends, in short, Epic Theatre audience को सोशल एंड पॉलिटिकल पे फोकस कराया जाता था। कंटेम्प्रेरी सोसाइटी में क्या चल रहा है उसके बारे में, अ, बतलाया जाता था, दिखाया जाता था इन, इन प्ले में, ना कि उन्हें उनके अंदर इमोशन पीटी को जगाया जाता था। इस टाइप के थिएटर Epic Theatre कहलाते थे।
अब चलिए देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से राइटर आते हैं जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये रहे Epic Theatre के राइटर्स। फ्रेंड्स, फर्स्ट राइटर है इरविन पिस्कास्टर, जिन्होंने क्वाइन किया इस टर्म को, Epic Theatre को। दूसरा है बर्टोल्ट ब्रेचेट, जिन्होंने पॉपुलराइज्ड किया इस थिएटर को। नेक्स्ट है व्लादिमीर मेयावस्की, फ्रेडरिच डुरनेमेंट। नेक्स्ट है Vsevolod Meyerhold, Max Reinhardt, Arnold Braun. Friends, चूँकि यह एक फ्रेंच नेम है जिसके कारण मेरी प्रोनाउंसिएशन अलग या गलत भी हो सकती है, तो नेवर माइंड, आपको सिर्फ यह राइटर्स याद रखनी है। चाहे आप न्यूमोनिक बनाएं, चाहे कुछ भी करें, बाय हुक एंड क्रुक आपको यह राइटर्स याद करना ही करना है, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं डायरेक्ट राइटर से ही क्वेश्चन। अब चलिए मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाती हूँ कि किस टाइप से पूछे गए हैं। फ्रेंड्स, ये रहे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में पूछा गया है which two of the following dramatists are associated with the epic theatre. तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन पेपर है वो अरिहंत बुक से है और यह क्वेश्चन पूछा गया था 2020 जून शिफ्ट वन में। आप डायरेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं, जिससे आपको क्लियर पता चल जाता है कि श्योर पता चल जाता है कि हाँ, इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई होप दोस्तों यह छोटा सा टर्म आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और वीडियो पसंद आए तो like share and subscribe and छोटा सा कमेंट ज़रूर से छोड़ें। फ्रेंड्स, ऐसे ही नई School of Poets की सीरीज के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, bye, take care.